गरीबों का राशन लूटने वाले रसद विभाग के अधिकारी और डीलर अब नपने वाले हैं। एसीबी ने भ्रष्टाचार का मामला दर्ज कर लिया है और अब कभी भी इनकी गिरफ्तारी हो सकती है। दरअसल 24 मई 2018 को एसीबी ने शिकायत के बाद राशन की दुकानों की जाँच करते हुए रिकॉर्ड जब्त किया था। रिकॉर्ड की जाँच के दौरान एसीबी के सामने बेहद चौंकाने वाले खुलासे हुए थे। प्रकरण में एसीबी ने तत्कालीन जिला रसद अधिकारी अशोक मीणा, रसद विभाग के प्रवर्तन अधिकारी संध्या सिन्हा, प्रवर्तन अधिकारी अमित शर्मा और अरविंद आचार्य सहित सात राशन डीलर्स के खिलाफ मामला दर्ज किया है। इन सबने मिलकर लगभग पाँच लाख क्विंटल गेहूँ को अधिकारियों ने राशन डीलर्स के साथ मिलकर खुर्द-बुर्द कर दिया। गेहूँ की इस कालाबाजारी से जहाँ सरकार को लगभग 6.5 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ, वहीं सैकड़ों गरीबों के हक पर भी डाका डाला। एसीबी ने सितंबर 16 से मई 2017 तक कुल 9 महीने के रिकॉर्ड की जाँच की थी, जिसमें इस फर्जीवाड़े का आंकड़ा 6.5 करोड़ तक जा पहुँचा है। जाँच के दौरान रिकॉर्ड में भारी हेराफेरी नजर आई है। ये गेहूँ चुनिंदा दलाल राशन डीलर्स को दिया गया, जबकि इसकी एंट्री ना तो मशीन में थी और ना ही किसी रिकॉर्ड में की गई। जबकि डीलर्स को दिए गए राशन कार्डों की तय मात्रा से कई गुना ज्यादा मात्रा में गेहूँ इनको कागजों में बांट दिया गया था। अब एसीबी के डीजी आलोक त्रिपाठी के निर्देश पर इन कालाबाजारी में लिप्त सरकारी अफसरों और राशन डीलर्स के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है।
में बनाकर तो उसमें हमने पाया कि वहाँ पर कोई गेहूँ मौजूद नहीं था राशन की दुकानों में, जबकि पोश मशीनों के हिसाब से बड़ी संख्या में, मात्रा में गेहूँ वहाँ होना चाहिए था। इस पर इसकी जाँच की गई थी। जाँच के दौरान हमने तकरीबन चवालीस हज़ार नौ सौ बीस क्विंटल गेहूँ अपात्र जो राशन डीलर्स हैं उनको आवंटन एक्स्ट्रा करना और राजकोष को भारी मात्रा में नुकसान पहुँचाया जाना पाया है। राशन डीलरों के अतिरिक्त रसद विभाग के अधिकारियों के खिलाफ भी प्रकरण पंजीबद्ध किया गया है।
सर कौन कौन से अधिकारी इसमें शामिल है जिनके खिलाफ ये प्रकरण?
देखिए, तत्कालीन हमने सिर्फ जो उस समय की जो अवधि थी तकरीबन आठ नौ महीने की, उस अवधि का ही कैलकुलेशन किया था और उसमें तत्कालीन जो डीएसओ थे और इसके अतिरिक्त जो उस समय प्रवर्तन निरीक्षक थे वहाँ पर, उन सब के खिलाफ प्रकरण पंजीबद्ध किया गया है।